नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 20 प्रश्न आपसे पूछेंगे जो कि साइंस सेक्शन से है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। चलिए तो पढ़ते हैं सवाल को। मानव शरीर के लिए सुखदायक ताप परिसर होता है, इसके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर चार, दो सौ से अढ़ाई सौ होना चाहिए। आगे सवाल नंबर टू, ज्वालामुखी फटने पर कौन सा प्रकृति चक्र प्रभावित होता है? आपको ऑप्शंस पे ध्यान देते हुए आंसर देना है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, फास्फोरस चक्र। आगे सवाल नंबर तीन, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की दर अधिकतम होती है। यहाँ से प्रश्न आपका रेलवे पूछने वाला है, निश्चित रहिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, 700 से 1000 फ़ारेनहाइट। आगे सवाल नंबर चार, कौन सा सबसे कम ताप परिसर को बर्दाश्त कर सकता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, घींघा। आगे सवाल नंबर पाँच, लंबे ताप परिसर को सहन कर लेने वाले प्राणी क्या कहलाते हैं? आपको सही जवाब सेलेक्ट करना है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, परठुतापी। परठुतापी उसको कहते हैं। आगे सवाल नंबर छः, कौन सा गर्म रुधिधारी जंतु नहीं है? कौन सा गर्म रुधिधारी जंतु नहीं है? आपको इसका सही जवाब सेलेक्ट करना है। नहीं वाले में एक ग्रुप को अरेंज करते हुए जवाब सोचना होता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कोबरा। आगे सवाल नंबर सात, किस जंतु की लिंग अनुपात ताप से सबसे अधिक प्रभावी होता है? इसका सही जवाब आपको बताना है। ताप से अधिक प्रभावित होता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, रोटीफर्स। आगे सवाल नंबर आठ, प्रकाश स्रोत के विपरीत दिशा में गमन करता है।
इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए केचुआ। आगे सवाल नंबर नौ, कम प्रकाश वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? काफ़ी अच्छे सवाल हैं, आपको याद होना चाहिए। फिजिक्स आपके काफ़ी कुछ पूछे पूछता है रेलवे, आजकल फिजिक्स के सवाल ज़्यादा पूछना शुरू कर दिया है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए सियोफेई, सियोफेई। आगे सवाल नंबर दस, जीव द्रव का पीएच मूल्य होता है। जीव द्रव का पीएच मूल्य होता है, आपको बार बार बोला जा रहा है कि अब पीएच मूल्य को याद कर लीजिएगा, याद कीजिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 1.028 होता है। आगे सवाल नंबर ग्यारह, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आदर्श मात्रा मानी जाती है, कितने प्रतिशत है आपका यहाँ? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए तीन प्रतिशत। आगे सवाल नंबर बारह, वायुमंडल का सबसे परिवर्तनशील तत्व है। इसका सही जवाब है option number C O two oxygen. आगे सवाल नंबर तेरह, दोस्तों तेरह नंबर सवाल पढ़ने से पहले एक रिस्पांस मैसेज आपके लिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर लीजिए। आपके इंटरफेस ऐसे दिख रहे हैं, इसके ठीक नीचे में zero Se Genius Tak लिखा हुआ मिल रहा होगा, उसके बगल में सब्सक्राइब बटन जो है उसको क्लिक कीजिए, प्लीज़ कीजिए क्लिक। और क्लिक करने के बाद जो बेल आइकन दबेगा मिलेगा उसे बजा दीजिए, दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिल सके। तो फिर देखते हैं नेक्स्ट वीडियो, सॉरी नेक्स्ट सवाल। वायुमंडल की वह सीमा जिसमें ऊंचाई के साथ ताप गिरना बंद हो जाता है क्या कहलाता है? इसका सही जवाब आपको सेलेक्ट करना है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए क्षोभ मंडल। आगे सवाल नंबर चौदह, जिसकी अंतिम सीमा अंतरिक्ष से आरंभ होती है क्या कहलाती है, क्या कहते हैं उसे? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बहम मंडल। आगे सवाल नंबर पंद्रह, रोसबी लहरों का संबंध है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए मौसम। आगे सवाल नंबर सोलह, एक्टिवीफर का संबंध है, एक्टिवीफर का संबंध किससे है? इसके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं।
इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी भूमिगत जल। आगे सवाल नंबर सत्रह, मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव शुक्राणु अपनी निषेध सॉरी निषेचन क्षमता सुरक्षित रखते हैं कितने मिनट तक? समय टाइम ड्यूरेशन आपसे पूछा जा रहा है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी नब्बे मिनट के लिए। आगे सवाल नंबर अठारह, महासागर जिसमें विरोधी दिशाओं में से दो धाराएं एक साथ चलती है क्या कहलाता है? किसे कहते, किसमें चलती है ये पूछा जा रहा है आपसे। महासागर जिसमें विरोधी दिशाओं में से दो धाराएं एक साथ चलती है उस महासागर सॉरी महासागर का नाम बताएं। तो उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी भूमध्य सागर, भूमध्य सागर। आगे सवाल नंबर उन्नीस, फोटो कॉपी मशीन कौन सा प्रदूषक उत्पन्न करती है? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों, इस टाइप के सवाल आपके एग्जाम में पूछेगा। अगर आपके पास इस टाइप के सवाल का सेट है तो आप उसे पढ़ लीजिए अच्छी तरीक़ा से, और इसके नेक्स्ट जो पार्ट बनाएंगे उसको ज़रूर देखिए, उसको बिल्कुल मत मिस कीजिएगा। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अगर आपने कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किए हैं तो कर लीजिए और करते बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए ओजोन। आगे सवाल नंबर बीस, कमरे में फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत है। फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत है आपके कमरे में। इसका सही जवाब आपको सोचना है। इसका सही जवाब है option number C furniture. Furniture जो रहता है आपके कमरे में, सोफ़ा, क्या क्या, पलंग, ये सब। दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।